गाइस कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग सही होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आप जैसे थंबनेल पे देख रहे हैं वैसे के वैसे खुद मैं आपको करके दिखाऊंगा। अगर आपकी मोबाइल चोरी हो जाता है तो उसको दूसरा कोई यूज ना करे, तो क्या आप उसको मतलब कैसे करेंगे को तो आपका मोबाइल दूसरा कोई यूज ना करे और वो आपको मोबाइल भी आकर दे सकता है। तो क्या क्या करना पड़ेगा और क्या क्या आपको सेटिंग करना पड़ेगा, ये पूरी मैं डिटेल आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को इन तक देखना। और जैसे ही आपने सुना है कि मोबाइल को ट्रैकिंग करना, वो मैं पूरी डिटेल आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले एक आपका कोड चाहिए, एक आपका पंद्रह डिजिट वाला नंबर चाहिए जिसका नाम है I M E I. इसका फुल फॉर्म आप जाकर गूगल पर देख सकते हैं, क्योंकि इसका फुल फॉर्म से मतलब आपको नहीं है। तो आपको I M E I number हर जगह यही चलता है, I M E I number दो, I M E I number दो। अगर आप नहीं जानते होंगे तो मैं बता देता हूँ I M E I number होता है क्या है। ये मतलब आपके मोबाइल के ट्रैकिंग के लिए होता है, आपके मोबाइल गुम हो जाता है तो I M E I number आपके लिए ज़रूरी रहता है, इसलिए क्योंकि आपको वही नंबर देना पड़ता है आपके गूगल को आप अपने मोबाइल चोरी के गुम हो जाने के ट्रैकिंग के लिए। तो चलिए मैं आपको I M E I number को, को पहले दिखा देता हूँ कि I M E I number होता क्या है। तो सबसे पहले इस चैनल पर आप नए हो तो अभी जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह का टेक्निकल वीडियो यहाँ पर रोजाना मिलता रहता है। और ये वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम लीजिए, मेरा नाम SAHEB ALI और आप देख रहे हैं boost tech and study. तो चलिए I M E I number आपको दिखाकर मैं दिखाता हूँ। आपको सबसे पहले डायल पे जाना है। डायल पे जाने के बाद से आपको यहाँ पे टाइप करना है स्टार है जीरो सिक्स टाइप करते ही आपका I M E I number यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। तो दो आपका I M E I number आता है, दो ही आपको ट्रैकिंग के लिए भी पूछा जाता है कि दो ही आपका मतलब आपको यहाँ पे दो दे दिया गया और इसको ना लिखे हो अपने नोटबुक में लिख लें, क्योंकि आपका I M E I number बहुत ही ज़रूरी आता है। तो चलिए मैं आपको अब गूगल का मतलब आपको क्रोम पर करके दिखाता हूँ कि आपको कैसे अपने मोबाइल को चोरी गुम हो जाने के बाद से उसको बंद करवा सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको क्रोम पर जाना है। क्रोम पर जाने के बाद से जो आपका वेबसाइट, वो मैंने वेबसाइट आपको इस लिंक पे दे, डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं, नहीं तो आप मोबाइल गुम हो जाए तो वहाँ से आप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर टाइप करना है C E I R dot gov in. तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ C E I R dot government. तो यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में गवर्नमेंट लिखा जाता है और डॉट इन लिख देंगे और सर्च करेंगे। तो यहाँ पे करने के बाद से यहाँ पे देख रहे हैं कि ये थोड़ा या मतलब सी ई I R डालना चाहिए, तो यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया है। तो आपको कुछ नहीं, जैसे मैं टाइप कर रहा हूँ वैसे ही करेंगे, तो थोड़ा सा समय लगेगा, तो थोड़ी देर के लिए मतलब तीसरा करें, ये पहला वाला आ गया है। तो आपको यहाँ पे जो दूसरा दिख रहा है इसी पर क्लिक करें। दूसरे वाले पर क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे देख रहा है, मिल रहा होगा ये ब्लॉकिंग लॉस्ट स्टोलन मोबाइल, तो आपको दूसरे वाले पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद से आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे आपको मिल रहा है कि ड्यूरेशन मोबाइल की जानकारी, जितनी भी ड्यूरेशन आपको करना है मोबाइल को मतलब ब्लॉक करवाना है, अगर आपका मोबाइल चोरी हो गया है तो यहाँ पर आपको सिंपली जो जो मांग रहा है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना और उसके बाद से आपका ब्लॉकिंग हो जाएगा। तो सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर मांग रहा है, अगर दो सिम है तो दो सिम का नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा। जैसे मोबाइल नंबर वन आपको दिख रहा मिल रहा है और मोबाइल नंबर दो। अब उसी प्रकार के I M E I number भी पंद्रह डिजिट का नंबर जो होता है, जैसे आपने करके मैंने दिखाया कि कैसे आप निकालेंगे, तो उसका यहाँ पे दोनों का I M E I number यहाँ पे डाल देंगे। और यहाँ पे डिवाइस ब्रांड आपको वीवो होगा या एप्पल होगा या आईफोन, मतलब कुछ भी होगा, यहाँ पे आपको उसका ब्रांड डाल देना है कि वीवो है कि क्या है, नोकिया है कि सैमसंग है क्या है, वो यहाँ पे डालना है आपको डिवाइस ब्रांड में। अब डिवाइस मॉडल आपका पूछ रहा है, इसमें कौन मतलब आपका मोबाइल का मॉडल क्या होता है। तो अगर मोबाइल का मॉडल अपना नहीं निकालना आता होगा तो जाकर सेटिंग पर निकाल सकते हैं, नहीं तो उसका वीडियो मैं बना चुका हूँ, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर डिवाइस मॉडल है, आपको वो डाल देना है। अपलोड मोबाइल यहाँ पे नो फाइल चूजन करना है आपको। ये सब करने के बाद से अपलोड मोबाइल परचेज इनवॉइस ये आपको नहीं करना है। अब देखिए लॉस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपका पूछ रहा है। अब लॉस्ट प्लेस कहाँ आपका मतलब मोबाइल चोरी हुआ था, वहाँ पे आपको वो स्थान यहाँ पे भर दे, फिलअप कर देना है और उसकी डेट क्या थी वो यहाँ पे कर देना है। और स्टेट मतलब आपको किस स्टेट के हैं, नहीं तो किस राज्य में आप मतलब मोबाइल को चोरी हुआ है उस राज्य को यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे और उसका डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे। जिस राज्य में आप मोबाइल चोरी हुआ है उस राज्य का मतलब डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे, ठीक है। उसका डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद से आपको पुलिस स्टेशन का मतलब जो स्थान होगा उसका स्थान नाम डाल देंगे। और पुलिस कंप्लेंट नंबर आपको जो पुलिस कंप्लेंट करेंगे तो एक नंबर देता है आपको, वो नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है, ठीक है। ये सब फिलअप करने के बाद से अब देखिए यहाँ पे आपका ऑनर नेम, आपका नाम पूछ रहा है, एड्रेस पूछ रहा है और अपलोड आइडेंटिटी, आपकी जो अपलोड आइडेंटिटी है अगर नहीं जानते तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दे देगा upload identity, voter ID, Aadhaar card, PAN card, मतलब ये आपसे ये कराया कि अपना कोई आधार का मतलब आईडी अपने यहाँ पे देना पड़ेगा। तो जैसे आधार कार्ड को देख सकते हैं, नहीं तो पैन कार्ड, नहीं तो वोटर आईडी, नहीं ड्राइविंग लाइसेंस या अदर मतलब कोई भी आपकी आईडी हो, यहाँ पे आपको उस नंबर को फिलअप कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद से ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। उसके बाद से ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद से आपको मोबाइल नंबर देना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे और उसके बाद से गेट ओटीपी देखिए मोबाइल नंबर फॉर ओटीपी, ये मतलब ये है कि आपके मोबाइल नंबर पर ये सब करने के बाद से आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा और ओटीपी जाने के बाद से यहाँ पे जो डिस्क डिस्क्लेरेशन है इसको क्लिक करके यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करके नहीं दिखा रहा हूँ, आपको जरूर जानकारी बता दे रहा हूँ कैसे आपको क्या करना है। तो ये सब जानकारी मैंने आपको बता दिया कैसे आपको क्या क्या करके इसको फिलअप कर देना है। उसके बाद ये सब करने के बाद से सबमिट कर देंगे। यह आपका थोड़ी देर के लिए प्रोसेसिंग करेगा, उसके बाद से आपका सबमिट हो जाएगा और उसके बाद से आपका मोबाइल कोई भी लिया रहेगा तो उससे यूज नहीं कर पाएगा।
तो ये मतलब आपको अच्छा लगा होगा ये जानकारी। तो अगर आपको मतलब मोबाइल मिल जाता है, अगर मोबाइल आपके पास मिल जाता है तो उसको अनब्लॉक करना चाहते हैं अपने मोबाइल को, मतलब आपके पास आ गया है तो उसको अनब्लॉक जैसे पहले वाले देख रहा है आपने, यहाँ पे अनब्लॉक फाउंड मोबाइल, यहाँ पे अपने जब मोबाइल मिल गया उसको अनब्लॉक कैसे करेंगे, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, रिक्वेस्ट आईडी भेजना है अपने, कोई भी रिक्वेस्ट आईडी जैसे दे देना है, मोबाइल नंबर दे देना है जो, ठीक है, मोबाइल नंबर पर अनब्लॉकिंग नंबर दे देना है, जैसे अनब्लॉकिंग करेंगे तो उसका एक नंबर मिलेगा वो आपको दे देना है। अब सिलेक्ट कर देंगे रीज़न आपका क्या है कि मतलब कैसे मिल गया, तो आप रीज़न कोई भी बता सकते हैं कि सर मोबाइल मेरा मिल गया है, ऐसे ऐसे हुआ था, तो आपको वहाँ पे दे देना है। और उसके बाद से मोबाइल नंबर देने के बाद से गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर नंबर आया, ओटीपी आएगा, और ओटीपी देने के बाद से आपको सबमिट कर देंगे तो आपका मोबाइल अनब्लॉक हो जाएगा और वहाँ से आप मोबाइल को यूज कर सकते हैं। तो ये दो तरीके मैंने आपको बता दिया है और ये दोनों तरीकों बेहद आपको जो हो सकता है। तो अगर आपको चेक रिक्वेस्ट स्टेटस करना है तो यहाँ पे आपको चेकिंग करना है कि आपका मोबाइल मतलब लॉगिन मतलब ब्लॉक हुआ है कि नहीं हुआ है, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं। यहाँ पे उसका रिक्वेस्ट आईडी भेजेंगे, सबमिट करेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि अगर आपका मोबाइल चोरी हुआ है, वो ब्लॉक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप करेंगे तो आपका मालूम चल जाएगा कि हाँ आपका ब्लॉक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो मतलब आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि ऐसी वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई तरह के आपके प्रॉब्लम आ जाते हैं मोबाइल में कि चोरी हो जाने के बाद। तो अगर आपकी चोरी हो गई है तो कोई इसी बात का आपको डर नहीं है और ना ही सिम के डर है, आपको उस सिम का कोई सा मतलब ही नहीं है। जब ब्लॉक कर देंगे तो उस सिम आपका कोई यूज नहीं करेगा, वो ब्लॉक करने के बाद से दूसरा वो उसी का सिम आपको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन ऑल पर सेलेक्ट करना मत भूलना, तो शेयर करना भी मत भूलना, कमेंट करके बताना आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं। तो तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो को अगले दिन मिलेंगे।